नमस्कार दोस्तों, मौसम विभाग की अभी अभी की सबसे बड़ी खबर मध्यप्रदेश में भयंकर तबाही को लेकर आ रही है। जी हां दोस्तों, बता दें मध्यप्रदेश में लगातार बारिश का कहर बरप रहा है। भोपाल में तेज बारिश के कारण मंदसौर में मां बेटे दोस्तों बह गए हैं। वहीं प्रमुख नदियों में बाढ़ आ रही है। नागपुर हाईवे बंद कर दिया है। दोस्तों लोगों की लगातार मुसीबतें बढ़ती ही जा रही हैं। मध्यप्रदेश में बारिश का कहर जारी है। दोस्तों बता दें कि लगातार बारिश से नर्मदा, ताप्ती, शिप्रा एवं बेतवा के साथ छोटी नदियों में बाढ़ आ गई है। भोपाल में कभी कम तो कभी तेज बारिश हो रही है। आज भी लगभग दो इंच बारिश हुई है। नदी नालों में उफान के कारण मंदसौर में बाइक पर सवार मां बेटे बह गए हैं। किसी तरह बेटे को बचा लिया गया है, लेकिन मां की लाश ही मिली है। इसी तरह उज्जैन में एक बोलेरो बह गई, उसमें सवार तीन लोगों को किसी तरह बचाया जा सका है। सुखतवा पुल का एक हिस्सा बहने से भोपाल-नागपुर नेशनल हाईवे उनहत्तर दोस्तों बंद करना पड़ा।
है।
उज्जैन के महीदपुर में बोलेरो पुलिया पार करते समय बह गई। बोलेरो में तीन लोग सवार थे। चालक ने पुलिया पार करने की कोशिश की, अचानक बोलेरो बंद हो गई। तीनों ने बाहर निकलकर अपनी बड़ी मुश्किल से जान बचा ली। मंदसौर में उफनाए नाले को पार करने की कोशिश में महिला और उसका बेटा बाइक समेत बह गया। बेटे को आसपास मौजूद लोगों ने किसी तरह से बचा लिया, लेकिन महिला की तेज बहाव में बहने से मौत हो गई। राजगढ़ में चार घंटे हुई भारी बारिश ने जिले के संडावता, हराना और भयाना गांव में हालात बिगाड़ दिए हैं। रात तीन बजे से रुक रुक कर हो रही बारिश की वजह से घरों में भी दोस्तों अब पानी घुस गया है। बैतूल, पिपरिया और पचमढ़ी के ऊंचे इलाकों में हो रही भारी बारिश की वजह से तवा बांध के गेट बार बार खोलने पड़ रहे हैं। रात में सभी तेरह गेट दस दस फीट तक खोलकर पानी छोड़ा गया। भोपाल-नागपुर नेशनल हाईवे उनहत्तर पर नवनिर्मित सुखतवा पुल का एक हिस्सा बह गया है। यह पुल नर्मदापुरम बैतूल के बीच है। साथियों, इसी प्रकार से देश के कई राज्यों में लगातार भीषण बारिश हो रही है। इनमें मध्यप्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात और दोस्तों अब तो अगले 48 घंटों में दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। दोस्तों आज नर्मदा नदी में एक यात्रियों से भरी बस गिर जाने के कारण तेरह लोगों की मौत हो गई है। इस कारण आपसे बार बार रिक्वेस्ट करते हैं कि जब भी गाड़ी ड्राइव करो तो बड़ी सेफ्टी से ही करो। मौसम से जुड़ी हर अपडेट आपको चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल अभी ही सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मौसम की अपडेट सभी लोगों तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।